हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम RTET परीक्षा 2011 के लेवल फर्स्ट के भाषा सेकंड में Hindi भाषा के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही जो लोग GK Abhi यूट्यूब चैनल पर नए हैं या हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं Hindi भाषा के प्रश्न। तालव्य व्यंजन है ट, ठ, ड और ढ, च, छ, ज और झ, त, थ, द और ध, या प, फ, ब और भ। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ब, यानी कि च, छ, ज और झ ये तालव्य व्यंजन है क्योंकि इनका उच्चारण स्थान तालु है। देवनागरी वर्णमाला के तालव्य वर्ण हैं ई, ई, च, छ, ज, झ, य, य और स। किस शब्द में ऐ स्वर नहीं है? वैदिक, ऐक्य, पैतृक या स्नेह? इसका सही उत्तर होगा स्नेह। स्नेह में ऐ स्वर नहीं है, जबकि अन्य तीनों में ऐ स्वर का प्रयोग हुआ है। स्नेह के ने में ए स्वर का प्रयोग किया गया है। प्यास शब्द का वर्ण विच्छेद है, यानी कि प्यास शब्द में किन किन व्यंजन वर्ण और किन स्वरों का प्रयोग किया गया है। तो इसमें विकल्प ए, ब, स या द, कौन सा विकल्प सही है? आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। इसमें सही उत्तर होगा हमारा विकल्प ब, क्योंकि इसमें प जिसमें कोई स्वर नहीं है, य में आ स्वर का प्रयोग हुआ है और स, स में ए स्वर का प्रयोग हुआ है। इस प्रकार हमारा ये प्यास जो शब्द है ये पूर्ण हुआ है। अन्य विकल्पों की बात करें तो जैसे प में ये ए स्वर दिया गया है, ये गलत है, प में कोई स्वर नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे स में आ स्वर नहीं है क्योंकि स हमारा बिना मात्रा के है, यहाँ केवल ए स्वर का प्रयोग किया गया है। इसके अलावा विकल्प द में य के बाद में आ स्वर का प्रयोग हुआ है, जो कि विकल्प ब में है, तो इस प्रकार हमारा विकल्प ब सही है। उच्चारण का संधि विच्छेद है उच्च प्लस आरण, उच्च प्लस चारण, उच्चा प्लस रण या उत प्लस चारण। इसका सही उत्तर होगा विकल्प द, उत प्लस चारण, यह उच्चारण का सही संधि विच्छेद है। उच्चारण में व्यंजन संधि हुई है।
बहुवचन कहते हैं। शब्द के जिस रूप से बहु का बोध हो, शब्द के जिस रूप से वस्तु या प्राणियों की संख्या का बोध हो, शब्द के जिस रूप से किसी की जाति का बोध हो, या शब्द के जिस रूप से एक से अधिक व्यक्तियों या एक से अधिक वस्तुओं आदि का बोध हो। इसका सही उत्तर होगा विकल्प द, यानी बहुवचन वह होता है जिस शब्द से एक से अधिक व्यक्तियों या एक से अधिक वस्तुओं का बोध होता हो। किस समूह के सभी शब्द यौगिक हैं? घोड़ा, किताब, अजायब घर और मस्जिद, रसोई घर, अनपढ़, पुस्तकालय और राजमहल, चाय, जूता, पहलवान और दर्शक, या मोबाइल, चम्मच, साड़ी और हवा। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ब। रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है रूढ़, दूसरा यौगिक और तीसरा होता है योग रूढ़ शब्द। यौगिक शब्द वे शब्द जिनमें रूढ़ शब्द के अतिरिक्त एक शब्दांश, उपसर्ग या प्रत्यय या एक रूढ़ शब्द अवश्य होता है तथा जो कई सार्थक शब्दों के मेल से बने हो वे यौगिक कहलाते हैं। जैसे रसोई घर में दो शब्द हैं, रसोई और घर। अनपढ़ में अन उपसर्ग लगा हुआ। पुस्तकालय में पुस्तक और आलय, इसमें भी दो शब्द हैं और राजमहल में भी दो शब्द हैं। तो इस प्रकार हमारा विकल्प ब के सभी शब्द यौगिक शब्द हैं। किस समूह के सभी शब्द विदेशी हैं? किताब, सिनेमा, संतरा, काजू, वाचस्पति, जनेऊ, कारतूस, प्रयोजन, कूली या कर्फ्यू, महाविद्यालय, गमला। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए, यानी किताब, सिनेमा तथा संतरा, ये सभी विदेशी शब्द हैं। विकल्प ब में वाचस्पति और जनेऊ, विकल्प स में प्रयोजन और विकल्प द में महाविद्यालय, ये देसी शब्द या तत्सम और तद्भव के शब्द हैं। किताब अरबी शब्द है, सिनेमा अंग्रेजी का शब्द है तथा संतरा पुर्तगाली शब्द है। किस समूह के सभी शब्द चंद्रमा के पर्यायवाची हैं? विकल्प ए में शशि, इंदु, रजनीपति, विकल्प ब में निशाकर, शशांक, नवनीत, विकल्प स में छपाकर, मलय, निशानाथ और विकल्प द में आफ्ताब, राकेश, ग्रहण। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए, शशि, इंदु और रजनीपति, ये सभी चंद्रमा के पर्यायवाची हैं। चंद्रमा के पर्यायवाची में चंद्र, राकापति, राकेश, मयंक, सोम, शशि, इंदु, मृगांक, हिमकर, सुधाकर, कलानिधि, निशाकर, रजनीश, निशानाथ, सारंग, चांद, हिमांशु, सुधांशु, सुधाकर, शशांक, विधु, शशधर, कलाधर, तारापति, द्विजराज, शुभ्रांशु, सीतांशु, सीतगु तथा कुमुद, ये सभी चंद्रमा के पर्यायवाची है।
किस युग्म में विलोम शब्द नहीं है? परवर्ती निवृत्ति, बहिरंग अंतरंग, प्रत्यक्ष परवर्ती या पदोन्नत पदावनत। इसका सही उत्तर होगा विकल्प स, यानी प्रत्यक्ष और परवर्ती ये विलोम शब्द नहीं है, जबकि परवर्ती का विलोम निवृत्ति, बहिरंग का अंतरंग और पदोन्नत का पदावनत, ये सभी विलोम शब्द हैं। प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष या अप्रत्यक्ष होता है, जबकि परवर्ती का विलोम पूर्ववर्ती होता है। संतोष शब्द का विलोम शब्द होगा असंतुष्ट, निसंतोष, असंतोष या असंतोषी। इसका सही उत्तर होगा असंतोष। संतोष शब्द का विलोम असंतोष है। कौन जीवन का सही अनेकार्थी शब्द नहीं है? जल, प्राण, जिंदगी या वायु। इसका सही उत्तर है विकल्प से, यानी जीवन का अनेकार्थी शब्द जिंदगी नहीं है, ये जीवन का पर्यायवाची शब्द ही हो जाएगा, जबकि अनेकार्थी शब्द जल, प्राण तथा वायु है। हालाँकि ध्यान रहे दोस्तों, ये प्रश्न RTET परीक्षा 2011 में डिलीट कर दिया गया था। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं वे कहलाते हैं एकार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द, समानार्थी शब्द या अनेकार्थी शब्द। इसका सही उत्तर होगा विकल्प द। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं वे अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। किस समूह के सभी शब्दों में प्रत्यय है? अधर्म सामान्य गौरव, दयालु डिबिया अज्ञानी, गुड़िया शंकर प्यास या घर राजमहल कसेला। तो सही उत्तर होगा हमारा विकल्प ब। विकल्प ब में दयालु में लु प्रत्यय, डिब्बी में या प्रत्यय लगाकर डिबिया और अज्ञान में ई प्रत्यय लगाकर अज्ञानी बना दिया गया है। कौन सा समास विग्रह सही नहीं है? दाल रोटी, दाल और रोटी, पंचानन पाँच है जिसके आनन, पुस्तकालय पुस्तक और आलय, या सुलोचना सुंदर है लोचन जिसके। इसका सही उत्तर होगा विकल्प स, यानी पुस्तकालय का समास विग्रह सही नहीं है, जबकि अन्य तीनों समास विग्रह सही है। पुस्तकालय का समास विग्रह होता है पुस्तक का आलय, यानी कि पुस्तकों का घर, इसमें षष्ठी तत्पुरुष समास हुआ है।
जिसका पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य हो, उस समास को कहते हैं अव्ययीभाव समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास या कर्मधारय समास। इसका सही उत्तर होगा कर्मधारय समास। कर्मधारय में पहला पद विशेषण तथा दूसरा पद विशेष्य होता है। जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद व उत्तर पद में विशेषण विशेष्य अथवा उपमान उपमेय का संबंध हो, वह कर्मधारय समास कहलाता है। संध्या और रात्रि के बीच का समय के लिए सर्वाधिक उपयुक्त एक शब्द है गोधूली, शाम, रात या छाया। इसका सही उत्तर होगा गोधूली। गोधूली शब्द का अर्थ गो प्लस धूल अर्थात गायों के पैरों से उठने वाली धूल। पुराने समय में जब गायें जंगल से चरकर वापस आती थी तो पता चल जाता था कि शाम होने वाली है, इसलिए इस समय विशेष को गोधूली बेला कहने लगे, अर्थात संध्या का समय। युद्ध करने का इच्छुक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त एक शब्द है बहादुर, वीर, दबंग या युयुत्सु। इसका सही उत्तर होगा युयुत्सु। युयुत्सु का मतलब होता है युद्ध करने का इच्छुक। कौन प्रत्यय लगाने से मधुर विशेषण भाववाचक संज्ञा में परिवर्तित हो जाएगा? त्व, ता, तम या पन। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ब, यानी ता प्रत्यय लगाने पर मधुर का मधुरता बन जाता है। मधुर एक विशेषण है, जबकि मधुरता भाववाचक संज्ञा हो जाएगी। जिस संज्ञा शब्द से पदार्थों की अवस्था, गुण, दोष, धर्म आदि का बोध हो, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे कि मोटापा, मधुरता आदि। कौन समूह प्रश्नवाचक सर्वनामों का है? वह, उसकी, हम, किसी, तुम, क्या, जिसे, जैसा, हमारा या कौन, किसे, कब। इसका सही उत्तर होगा विकल्प द, यानी कि कौन, किसे और कब, ये सभी प्रश्नवाचक सर्वनाम हैं। जिस सर्वनाम से किसी प्रश्न का बोध होता है उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे तुम कौन हो, इसमें प्रश्न पूछा जा रहा है। इसी तरह यह कब किया गया या तुम किसे साथ लाए हो, इस तरह के ये प्रश्न बन सकते हैं। जहां एक क्रिया के समाप्त होने के तुरंत बाद दूसरी पूर्ण क्रिया के होने का बोध होता है, जैसे दिनेश पढ़कर सोया, वहां पहली क्रिया को कहते हैं तात्कालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, पूर्णकालिक क्रिया या क्रियार्थक क्रिया। इसका सही उत्तर होगा पूर्वकालिक क्रिया।
एक पद वाक्यांश या उपवाक्य का संबंध दूसरे पद वाक्यांश या उपवाक्य से जोड़ने वाले अव्यय को कहते हैं। समुच्चय बोधक अव्यय, विस्मय बोधक अव्यय, क्रिया विशेषण या अप्रकट अव्यय। इसका सही उत्तर होगा समुच्चय बोधक अव्यय। समुच्चय बोधक अव्यय को योजक भी कहते हैं, जैसे और, तथा, एवं। राम, लक्ष्मण और सीता वन में गए, यहाँ पर और समुच्चय बोधक अव्यय है। किस वाक्य में प्रेरणार्थक क्रिया है? लड़का बहुत पढ़ रहा है, किसान खेत के सूखे पेड़ कटवा चुका है, आप बहुत ईमानदार है या मेरे घर की छत टपकती है। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ब, यानी किसान खेत के सूखे पेड़ कटवा चुका है, ये एक प्रेरणार्थक क्रिया है। जिस क्रिया से इस बात का ज्ञान हो कि कर्ता स्वयं कार्य न करके किसी अन्य को उसे करने के लिए प्रेरित करता है, उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। जैसे स्वयं पढ़ना, छात्रों से पढ़वाना, अगर स्वयं पढ़ रहा है तो ये प्रेरणार्थक क्रिया नहीं है, जबकि अध्यापक छात्रों से पढ़वाता है तो इसमें अध्यापक खुद कार्य न करके बच्चों से या छात्रों से कार्य करवाता है। इसी तरह किसान ने खेत से खुद सूखे पेड़ नहीं काटे, किसान खेत के सूखे पेड़ कटवा चुका है, यानी किसी अन्य से कार्य करवाया है, तो यहाँ पर यह प्रेरणार्थक क्रिया हो जाती है। कौन मिश्र वाक्य है? वह ज्ञानी है किंतु जिद्दी है, सीता पढ़ रही है, आकाश में बिजली चमकती है, वह कौन सा व्यक्ति है जिसने महात्मा गांधी का नाम न सुना हो? यहाँ पे सही उत्तर होगा विकल्प द, यानी कि यह एक मिश्र वाक्य है। वह कौन व्यक्ति है जिसने महात्मा गांधी का नाम न सुना हो? जिन वाक्यों में एक मुख्य या प्रधान वाक्य हो और अन्य आश्रित उपवाक्य हो, उन्हें मिश्रित वाक्य कहते हैं। राम आया, भाई से मिला और तुरंत लौट गया, यह वाक्य है मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य या जटिल वाक्य। इसका सही उत्तर होगा संयुक्त वाक्य। जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्य समुच्चय बोधक अव्ययों से जुड़े हों, उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। किसी बड़े अंश का संक्षिप्त रूप दर्शाने के लिए किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? लाघव चिन्ह या संक्षेप सूचक चिन्ह, अल्प विराम, अर्ध विराम या कोष्टक। इसका सही उत्तर होगा लाघव चिन्ह या संक्षेप सूचक चिन्ह। किसी बड़े अंश का संक्षिप्त रूप दर्शाने के लिए लाघव चिन्ह का या संक्षेप सूचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जिस प्रकार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अब यहाँ पर हमने केवल डो लिखा है और एक छोटा सा गोला बना दिया। ये छोटा सा जो गोला होता है यही लाघव चिन्ह या संक्षेप सूचक चिन्ह है, जिससे हमें ये ज्ञान होता है कि यहाँ राजेंद्र प्रसाद के नाम से पहले डॉक्टर की उपाधि दी गई है। अन्य की बात करें तो अल्प विराम ये वाला होता है, अर्ध विराम ये चिन्ह है और कोष्टक ये वाला होता है, जो कि कठिन वाक्यों को समझाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। सही विराम चिन्हों वाला वाक्य कौन सा है? इसे आप देख सकते हैं, अ में, ब, स या द. वाक्य है, छी, तुमने तो नाम ही डुबो दिया। इसका सही उत्तर होगा विकल्प स, यानी छी विस्मयादिबोधक है, तुमने तो नाम ही डुबो दिया। इसके बाद में आएगा पूर्ण विराम। जिन वाक्यों में आश्चर्य, हर्ष, शोक, घृणा आदि के भाव व्यक्त हों, उन्हें विस्मय बोधक वाक्य कहते हैं। इन वाक्यों में सामान्यतः विस्मयादि बोधक चिन्ह का उपयोग किया जाता है। कौन अर्थ सही नहीं है? छट्टी का दूध याद आना, यहाँ पर कुछ मुहावरे और लोकोक्तियां दी गई हैं तथा इनके अर्थ बताए गए हैं। छट्टी का दूध याद आना, बचपन का लाड प्यार याद आना, आस्तीन का सांप होना, समीप का विश्वासघाती होना, त्रिशंकु होना, कोई काम करते हुए बीच में ही अटक जाना, खून सफेद हो जाना, दया ममता न रह जाना। तो यहाँ सही उत्तर होगा विकल्प ए, छट्टी का दूध याद आना, इसमें बचपन का लाड प्यार याद आना ये सही नहीं है, जबकि आस्तीन का सांप यानी समीप का विश्वासघाती होना, त्रिशंकु यानी कोई काम करते हुए ही अटक जाना और खून सफेद हो जाना यानी दया ममता न रह जाना। छठी का दूध याद आना के लिए सही होगा कि संकट में पिछले सुख की याद आना या बहुत घबरा जाना, ये इसका अर्थ होगा। कौन सा अर्थ सही है? छाती पर सांप लौटना यानी ईर्ष्या करना, बालू से तेल निकालना यानी नई तकनीक का प्रयोग करना, हाथों के तोते उड़ जाना, पिंजरे से तोते का निकल जाना, हाथ पांव फूल जाना यानी मोटा हो जाना। इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए, यानी केवल ए विकल्प में दिया गया अर्थ ही सही है। छाती पर सांप लौटना यानी ईर्ष्या करना। अन्य मुहावरों के अर्थ होंगे जैसे बालू से तेल निकालना यानी असंभव को संभव करना, हाथों के तोते उड़ जाना यानी होशो हवास जाते रहना, बहुत घबरा जाना या फिर सहसा अनिष्ट होने के कारण स्तब्ध या चकित रह जाना।
हाथ पांव फूल जाना, इसका मतलब होता है डर से घबरा जाना, बहुत ज़्यादा डरना या घबरा जाना। खेत रहना का अर्थ है शहीद हो जाना, खेत में ही रुक जाना, खेत गिरवी रख देना या क्षेत्र में निवास करना। इसका सही उत्तर होगा शहीद हो जाना, यानी खेत रहना का अर्थ हुआ शहीद हो जाना। रंग में भंग होना का अभिप्राय है रंगों में भंग मिल जाना, रंग का डिब्बा बिखर जाना, उल्लास में विघ्न पड़ना या रंगीन तस्वीर खराब हो जाना। इसका सही उत्तर होगा विकल्प स, यानी कि रंग में भंग होना का अर्थ हुआ उल्लास में विघ्न पड़ना। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही जो लोग GK Abhi यूट्यूब चैनल पर नए हैं और हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।